पिछले सारा सब वीडियो को इतना सारा प्यार देने के लिए, इतना अच्छा रिस्पॉन्ड देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आप लोग का स्पेशली जो कमेंट आया है, कौन सा स्टॉक के ऊपर हम लोग एनालिसिस करने वाले हैं, आपका जो सजेशंस आया है उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद बॉस। और जो चीज़ है, मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, जब कमेंट में आप सजेशन देते हो कि इसी स्टॉक के बारे में, उसी स्टॉक के बारे में हम लोग स्टॉक analysis करें, तो एक बार लास्ट में अगर आप चाहते हो कि मैं आपका नाम लूँ during that stock analysis starting में, तो आप एक आप, आप लोग एक बार हैशटैग my name लिख के उस कमेंट को कर सकते हो, राइट। कमेंट के एंड में आप लिख दीजिएगा, सो that मैं उसको सजेस्टेड बाय this people या that people मैं करके वीडियो शुरू करूँगा, करेक्ट। सो सो that कि हम लोग का इंटरेक्शन बना रहे और लर्निंग क्या है ना, वन साइड होना नहीं चाहिए, बोथ साइड रहने रहेगा तो बहुत अच्छा होता है, ठीक है। तो नमस्कार दोस्तों, Market Delight में आपका स्वागत है। हम लोग ऐसे आज जो भी कंपनी के ऊपर बात करेंगे, जो कमेंट सेक्शन में हम लोग को सजेशन आया था, जिसका नाम है ONGC, oil and natural gas corporation, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, सबसे पहले इसका फंडामेंटल देख लेते हैं। फंडामेंटल ये है कि एक्सप्लोरेशन, जो भी exploration of crude oil and natural gas, ये चीज़ का ये एक्सप्लोरेशन करता है, डेवलपमेंट भी करता है, प्रोडक्शन भी करता है। और ये आप कंफ्यूज बिल्कुल भी मत होइएगा B P C L, I O C L इसके साथ, because they are the oil marketing company and this is the oil production company, correct. तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है, ठीक है। उसके बाद हम लोग चलेंगे मार्केट कैपिटलाइजेशन पे। मार्केट कैपिटलाइजेशन बोल रहा है कि नाइन्टी सिक्स थाउजेंड करोड़ के आसपास का कंपनी है, ओके। और एंटरप्राइज वैल्यू जो है one lakh ninety five thousand crore का कंपनी है। काफ़ी डिफरेंस है, आप लोग देख पा रहे हो। अगर आप कंपनी खरीद रहे हो ninety five thousand seven hundred ninety nine पे, लेकिन बेच रहे हो नाइन वन लाख, मतलब एक लगभग एक लाख रुपए एक्स्ट्रा में। लेकिन ये वाला क्या है ना, आ, ऐसा प्रैक्टिकली तो होगा नहीं, because आप सपोज खरीद लिया ONGC, उसका मशीनरी आप दो दिन में या एक साल में भी आपको मुश्किल हो जाएगा बेचने के लिए। तो इसको ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। और इसका जो डेप्ट है ओ, ओ काफ़ी बड़ा है, एक लाख एक लाख छः हज़ार रुपये का, छः हज़ार करोड़ रुपए का लोन है, जो कि अपना मार्केट कैपिटलाइजेशन से बहुत ज़्यादा है, ठीक है। फिर भी इसका अगर डेप्ट टू इक्विटी रेशियो हम लोग देखते हैं तो हम लोग का जो थ्रेशोल्ड है वन, वन से नीचे है, तो हम लोग थोड़ा सा सेफ मान सकते हैं, राइट। जीरो पॉइंट फाइव के आसपास है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे ये डेप्ट होने का भी रीजन है, क्योंकि ये वाला जो कैपिटल इंसेंटिव सेक्टर जैसा होता है ना, स्टील इंडस्ट्री हो गया, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री हो गया, या ऐसे इस टाइप का आपका ऑयल एक्सप्लोरेशन ये टाइप का इंडस्ट्री हो गया, इसमें पैसा डालना ज़रूरी होता है, पूरा फ्लो रहना ज़रूरी होता है, ठीक है। और उसके बाद हम लोग देखेंगे कि प्लेस परसेंटेज जीरो है, इसके ऊपर कोई डिस्कशन की बात है नहीं। प्रमोटर होल्डिंग सिक्सटी परसेंट है, होना भी चाहिए because of P S U, ठीक है। इसके ऊपर भी वो के, क्योंकि इतना जब अगर प्राइवेट सेक्टर होता तो हम लोग सोच सोचते इसके बारे में, बट गवर्नमेंट के हाथ में है तो प्ले जो प्रमोटर होल्डिंग उतना मैटर नहीं करता है, ठीक है। और ये तो एंटरप्राइज वैल्यू हम लोग बात कर लिए हैं। और आर ओ सी बीस परसेंट के आसपास है, साढ़े उन्नीस के आसपास है, ठीक ठाक है, मतलब इसमें थोड़ा सा पैसा इनकम करना भी उतना ईजी बात है नहीं। और जो आर ओ ई है फिफ्टीन परसेंट के आसपास है, ठीक है। तो ओवरऑली देखा जाए तो कंपनी फंडामेंटली बहुत अच्छा है और इसका तो डिविडेंड यील्ड काफ़ी अच्छा है। और जो भी थोड़ा सा अगर जो कंसर्न की बात हो सकता है दैट इज़ योर डेप्ट, थोड़ा थोड़ा सा कंसर्न, उतना भी ज़्यादा कंसर्न नहीं है बिकॉज डेप्ट टू इक्विटी यहाँ पे हम लोगों को बहुत कम दिख रहा है, करेक्ट। तो कंपनी के बारे में आप लोग जान लिए, तो आज पर तो प्रैक्टिस हम लोग चलते हैं प्रॉफिट एंड लॉस पे। प्रॉफिट लॉस क्या बोल रहा है? प्रॉफिट लॉस इसका नेट प्रॉफिट अच्छा खासा बढ़ा हुआ है, ठीक है ना, अच्छा खासा बढ़ा हुआ है, पॉजिटिव में है, गुड। बट अभी तक 2020 का जो रिजल्ट नहीं निकला है और ये तीस हज़ार करोड़ से सीधा इक्कीस हज़ार करोड़, मतलब थोड़ा सा घटा हुआ है उसका प्रॉफिट। ये वाला चीज़ आपको लोग को ध्यान में रखना है, जब रिजल्ट निकलेगा तो क्या होगा क्या नहीं, ठीक है। उसके बाद कैश फ्लो में चलते हैं। इसका जो कैश फ्लो है थोड़ा सा दिक्कत की बात होता है, साढ़े छः हज़ार करोड़ का नेगेटिव में है या फिर माइनस नाइन्टी सेवन नेगेटिव में है, बट 2019 में ये पॉजिटिव आया था। मतलब आ, काम हो रहा है, प्रॉफिट कंपनी कमा रहा है, बट उसका जो कैश फ्लो रहता है ना, कंपनी को पैसा आ नहीं रहा है ढंग से। तो इसमें तो ये थोड़ा दिक्कत की बात हुआ था अप टू 2018, बट अभी ठीक जैसे लग रहा है कि ठीक ठाक है, क्योंकि बारह सौ पचासी करोड़ का already cash plus cash flow positive में है। तो आ, ये वाला जो चीज़ है इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत अच्छा चीज़ है, ठीक है ना। ओ एन जी सी है तो ऑब्वियसली अच्छा चीज़ है ही। और अभी जो सबसे बड़ी बात है कि हम लोग को करना क्या है, कौन सा प्राइस लेवल में हम लोग को एंटर करना है, कौन सा प्राइस लेवल में हम लोग को छोड़ना है, ये वाला हम लोग डिस्कस करेंगे आपका टेक्निकल एनालिसिस में। तो टेक्निकल को जाने से पहले एक चीज़ आपको मैं बता दूं कि अगर आपको पोर्टफोलियो मैनेजमेंट करना है, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट आपका ओ एन जी सी के साथ करना है, तो एक आपको सजेशन दूंगा। सजेशन इज़ दैट कि यहाँ पे जो देख रहे हैं कि पाँच रुपये पच्चीस पैसा, ठीक है, फिर एक रुपये, फिर पचहत्तर पैसा, इस टाइप का वो डिविडेंड देता है। डिविडेंड यील्ड इसका काफ़ी अच्छा है। अगर इस टाइप का डिविडेंड आपका चलता रहा, ठीक है, आप लोग अगर एक्सपेक्ट कर रहे हो कि ऐसा डिविडेंड ये देता रहे, तो आप लोग इसमें इन्वेस्ट करके आज एफ डी टाइप का या सेविंग्स बैंक टाइप का आपका रिटर्न इसमें मिल सकता है, ठीक है। ये वाला एक चीज़ मेरे को बहुत अच्छा लगता है जो पी एस यू में।
कम प्राइस पे मिल जाता है और डिविडेंड मेरे को बहुत अच्छा खासा मिलता है हर मंथ। और उसका बाद जैसे कि सात आठ साल बाद ये पूरा जो शेयर है, शेयर का वैल्यू पूरा फ्री हो जाता है और जो शेयर का प्राइस बढ़ता है वो अलग है। जो उसका प्राइस अगर बढ़ेगा तो बहुत अच्छा है, घटेगा तो भी आपको पोर्टफोलियो में उतना दिक्कत होगा नहीं, ठीक है ना, क्योंकि ऑलरेडी आप लोग को डिविडेंड मिल मिल के वो वाला बैलेंस हो गया होगा। तो इसके ऊपर आप लोग सोच सकते हैं करना क्या है। तो टेक्निकल पे चलते हैं बॉस। टेक्निकल पे मैं बताना चाहूँगा कि यहाँ पे जो वन डे का चार्ट है, वन डे, वन डे का टाइम फ्रेम में फाइव एट थर्टीन का जो चार्ट है उसमें क्या ना थोड़ा सा पॉजिटिव दिख रहा है, ठीक है ना। और पॉजिटिव दिख रहा है, यहाँ पे क्रॉस ओवर होने के लिए कोशिश किया था बट हो नहीं पाया। उसका बाद ये ऊपर ही चला जा रहा है, ऊपर ही चला जा रहा है, तो यहाँ पे गैप भी बढ़ा हुआ है, तो अभी स्विंग ट्रेडिंग के लिए सही हो सकता है, ठीक है। फिर इसको कंफर्म करने के लिए हम लोग को क्या करना है कि हम लोग को वन वीक पे जाना है। वन वीक क्या बोल रहा है, वन वीक भी यहाँ पे अच्छा, ये जो गिरने के बाद अच्छा खासा क्रॉस ओवर करने के लिए कोशिश कर रहा है, तो थोड़ा सा ऊपर ये भाग सकता है। बट इसका ऊपर वाला जो टाइम फ्रेम है क्या बोल रहा है वो वाला भी देख लीजिए। वन मंथ ये नेगेटिव, नेगेटिव आ रहा है, ऊपर से इसका इंटेंसिटी भी हाई है, करेक्ट। जब तक इसका कंसोलिडेशन नहीं हुआ, जब तक यहाँ पे क्रॉसओवर नहीं हुआ, अगर क्रॉसओवर कब हुआ आपको जानना है तो एक बार, अगर नया है तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर नहीं है तो जो अगर सब्सक्राइब है तो आप लोग को तो नोटिफिकेशन मिल ही जाएगा। मैं नोटिफिकेशन डाल दूंगा टेक्स्ट के हिसाब से कि यहाँ पे क्रॉसओवर अगर हो गया देन ये वन वीक और वन डे वाला जो चार्ट है ये वाला सेटिस्फाई हो जाएगा एंड ये ऊपर जाएगा, मतलब बुलिश ट्रेंड आ जाएगा, ठीक है। तो हम लोग को वेट एंड वॉच करना पड़ेगा, वन मंथ पे हम लोग को क्रॉसओवर चाहिए सो दैट हम लोग सेफ इसमें इन्वेस्ट कर सके, करेक्ट। मैं आशा करता हूँ कि आप लोग को समझ में आता होगा, आप लोग को जो भी क्वेरीज है आपको क्लैरिटी मिलता होगा, ठीक है। उसका बाद देख चलते हैं दूसरा जो हम लोग का ट्रेडिंग सेटअप है, इसमें तो पूरा नेगेटिव दिखा रहा है, वो मतलब पूरा मतलब ख़तरनाक नेगेटिव दिख रहा है, ठीक है। तो इसमें थोड़ा रिस्क हो सकता है बट ज़्यादा टाइम तक आप रखना मत। आप लोग को decision लेना है, जैसे कि सौ शेयर लिए हैं, पचास शेयर आपको कंटिन्यू करना है फॉर द डिविडेंड और पचास शेयर मेरे को खाली ट्रेड करना है फॉर द स्विंग ट्रेड, तब जाके ऐसा इस टाइप का कंपनी के साथ ऐसा ही आप लोग को इन्वेस्टमेंट decision लेना चाहिए सो दैट आपका रिस्क भी घट जाएगा और आप, आपका जो प्रॉफिट है वो भी थोड़ा थोड़ा करके आपका पोर्टफोलियो में ऐड होता जाएगा, सो दैट आप दूसरा कहीं और कंपनी में आप इन्वेस्ट कर सको, करेक्ट। तो कुल मिलाकर बात यही है कि आप लोग को देखना है कैसे किस टाइप का इन्वेस्टमेंट करना है। इन्वेस्टमेंट टाइप भी आपको बता दिया हूँ मैं, fifty percent for the long term, fifty percent for the swing trade, ठीक है। और इसका जो कैंडल स्टिक है, कैंडल स्टिक में मेरे को कुछ पता चला नहीं, लेकिन फिबोनाची उसमें ड्रॉ करने के बाद बहुत अच्छा चीज़ एक, एक तो पता चला, that is consolidation phase. Consolidation phase आपको पता चल रहा होगा कि यहाँ पे अगर मैं प्राइस देखूँ सिक्सटी नाइन पॉइंट वन फोर से एट्टी वन पॉइंट थ्री फोर, इसी दायरे के बीच में ये भाग रहा है, ठीक है। तो अभी जब भी ये नीचे वाला प्राइस टच करता है तो नीचे वाला प्राइस टच करना थोड़ा सा मुश्किल है। यहाँ पे जो रेंज बाउंड है, इसी रेंज बाउंड के अंदर आप लोग अगर ट्रेड करते हो कि जब भी सेवेंटी पहुँच जाए या सिक्सटी पहुँच जाए, मैं एक बार बाय कर लूँ, फिर थोड़ा सा ऊपर जाने के बाद मैं सेल कर लूँ, पाँच रुपये में भी आपको लगभग सिक्स टू सेवन परसेंट का प्रॉफिट हो जाता है पर स्विंग ट्रेड। तो बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है अगर आपको स्विंग ट्रेड करना है, क्योंकि ये स्विंग ट्रेड लाइक ही है। और अगर लॉन्ग टर्म जाते हैं तो डिविडेंड जैसे कि आपको मैं बताया, ओके। तो ये वाला आपको स्ट्रैटेजी अपनाना है कि अगर यहाँ पे ब्रेकआउट होता है, ब्रेकआउट अब तक बहुत बार कोशिश किया गया बट हुआ नहीं, राइट। तो यहाँ पे भी कोशिश किया गया था, और जो भी ब्रेकआउट होगा ऊपर में एक तो अच्छा खासा ग्रीन कैंडल विथ आपका जो बोलते हैं वॉल्यूम के साथ, और वॉल्यूम देखना पड़ेगा, अभी वॉल्यूम देख के कोई फ़ायदा है नहीं क्योंकि रेंज बाउंड है। जब भी ये एक भी कैंडल ऊपर जाएगा तो आप लोग एक बार वॉल्यूम देख के यहाँ पे अगर आप लोग क्लिक करते हैं, मैं बाहर इसको क्लिक करता हूँ, मैं आपको सिखा देता हूँ कैसे देखना है, जो भी नया इन्वेस्टर है। वॉल्यूम, यहाँ पे खाली वॉल्यूम आपको क्लिक करना है और आपको देखना है कि ये वाला जो लाइन आ रहा है ना, ये वाला जो ब्लैक लाइन, उसके ऊपर ग्रीन ऐसे इसको ऐसा इस टाइप का कैंडल बनना चाहिए। जो भी ग्रीन कैंडल बनना चाहिए उसको क्रॉस करके बनना चाहिए, सो that आपको लगेगा कि हाँ ये अभी ऊपर जाने के लिए और मतलब ये जो रेंज पार करके ये वाला ब्रेकआउट हो चुका है, करेक्ट। तो decision is yours, कभी आपको देखना कैसे देखना है आपको मैं बता दिया, पूरा क्लियर पिक्चर आपके सामने है। डाइवर्जेंस पे चलते हैं, डाइवर्जेंस ऐसा कुछ खास बना नहीं है और इसमें कोई ट्रेडिंग सेटअप के लिए भी हम लोग को दिख नहीं रहा है, ओके। और अभी जैसे कि आप लोगों को पता चला होगा कि आ, मैं जो बताया था कि एशियन पेंट और हिंदुस्तान यूनिलीवर में बहुत अच्छा खासा जो भी डाइवर्जेंस बना था और स्टॉक तो काफ़ी भाग रहा है, आपको देख आप देखोगे लाइक लास्ट वीक से, आज छब्बीस तारीख है, मैं छब्बीस तारीख के बाद बोल रहा हूँ और एशियन पेंट दो दिन पहले से भागना शुरू हो गया था। Before I think Friday was the trading day, last Friday, that is twenty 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 second twenty second में अच्छा खासा भागा है, आप लोग देख सकते हैं। तो डाइवर्जेंस बहुत अच्छे से काम करता है। तो आज का बात इतना ही है, जो भी ONGC का था आप लोग का, आप लोग का सजेशन का जो भी कमेंट सेक्शन में, आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया होगा, आया हुआ है तो एक बार लाइक कर दीजिए और कमेंट सेक्शन में बताइए कि आप लोग को और किसके ऊपर वीडियो चाहिए। जो भी आपका दोस्त रिलेटिव है उनके साथ शेयर भी कर सकते हैं वीडियो, सो that वो लोग भी इसका फ़ायदा उठा सके। Thank you, thank you so much and all the best for your investments.